दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल comics ka khajana में। और आज के दिन मैं आप सभी के लिए लेके आया हूँ sarvnayak series sarvran का रिव्यू। और ये जो है अभी तक किसी के भी चैनल पे sarvnayak series sarvran का रिव्यू नहीं डला है और ये हमारा फर्स्ट चैनल है जिसके ऊपर sarvan का रिव्यू डलने वाला है। तो दोस्तों, इस कॉमिक के अंदर कुल 92 पेजेस है और मैंने जो है इस कॉमिक के बारे में हम डिस्कस करेंगे तो मैंने जो है उन्हें पार्ट में डिवाइड करा है। जैसे कि एक पार्ट है इस कॉमिक की क्वालिटी, कॉमिक का ओवरव्यू, हीरोज़ एंड विलन्स। तो चलिए अब हम इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो अब हम इसके जो है पीछे से पेज खोलना स्टार्ट करते हैं और अब आप यहाँ पर देख सकते हो कि इस कॉमिक में कुल 92 पेजेस है। और अगली जो कॉमिक होने वाली है वो है सर्वग्रहण, क्योंकि इसके अंदर लिखा हुआ है कथा जारी है सर्वग्रहण में। और अब जो है अगली कॉमिक के अंदर फाइटर टोट्स की एंट्री भी होने वाली है दोस्तों सर्वग्रहण में। और इसके ऊपर लिखा हुआ है यारा दी टोली फाइटर टोट्स, जो एक मिट्ठू बोल रहा है। और अब जो है हम इस कॉमिक के पेजेस क्वालिटी की बात कर लेते हैं। तो दोस्तों इसकी पेज क्वालिटी बेशक बहुत ही शानदार है। इसके पेज जो है बहुत ही मोटे मोटे हैं। और हम इसके फर्स्ट पार्ट यानी कि प्रस्तावन आरंभ में आ जाते हैं, जिसमें जो प्रस्तावन आरंभ का नाम है वो है नर्क का तान्हाशाह। और ये जो है कहानी स्टार्ट होती है बर्लिन सिटी जर्मनी में, वर्तमान का समय है। और अभी जो है धरती के नीचे सारे के सारे, धरती के गर्भ में सारे के सारे लोग आ चुके हैं और ऊपर जो है तामसिक शक्तियों का वास हो चुका है धरती के ऊपर। और यहाँ पर जो है हिटलर अपनी, हिटलर की आत्मा जो है वापस से धरती के ऊपर आ जाती है नाजी सेना के ज़ॉम्बीज़ को लेके। और अब जो है नर्क का दरवाज़ा फिर से खुल चुका है और नर्क का बेटा रक्ष धरती पर फिर से आ चुका है। और नर्क का बेटा रक्ष इस धरती पर क्यों आया है? ताकि वह हिटलर की आत्मा को फिर से जो है नर्क में भेज सके और उसके ज़ॉम्बीज़ को भी। बट इस कॉमिक में ऐसा नहीं हो पाता है दोस्तों। जो जीवो नाम का एक व्यक्ति आता है, और अगर आपको जीवो के बारे में नहीं पता है और जीवो के बारे में अगर आप जानना चाहते हैं तो आपको nagraj और super commando dhruv का एक कॉमिक विशेषांक तान्हाशाह पढ़ना होगा। तो जीवो जो है नर्क के बेटे रक्ष को आखिर में हरा देता है और हिटलर की आत्मा को अपने अंदर ले लेता है। तो यहीं पर जो है फर्स्ट पार्ट ख़त्म होता है और अब आता है दूसरा खंड, नए रक्षकों का आगाज़। ड्रैकुला और बोड्रेल नाम के यहाँ पर दो विलन आते हैं और ये ड्रैकुला और कोई नहीं, पुराना ड्रैकुला काउंट ड्रैकुला है, जो आपको ड्रैकुला का हमला और ड्रैकुला सीरीज़ में भी देखने को मिलेगा, जो nagraj और super commando dhruv की एक सीरीज़ है और वो भी हमारे चैनल पे अपलोडेड है, आप जाकर देख सकते हैं।
तो यहाँ पर जो है दोनों किस मकसद से आते हैं ताकि वह अपन, ताकि वह दोनों अपनी राक्षसी पापात्मा शक्तियों को बढ़ा सके। और यहाँ पर एक और बहुत ही अच्छे आदमी की एंट्री होती है जो महादेव की शक्ति से पैदा होता है और वह सभी पाप शक्तियों का अलग निरंजन कर देता है अपने उल्लू की मदद से। तो वो जो है बॉर्डर को हरा देता है। और अब आगे की कहानी जानने के लिए तो आपको कॉमिक परचेस करनी पड़ेगी ना। और अब हम इसके आर्टवर्क की बात करते हैं। तो दोस्तों इसका आर्टवर्क जो है बहुत ही अच्छा है, मैंने आपको अंदर अभी दिखा दिया था। और अब इसके कवर पेज की, तो यहाँ पर राज कॉमिक विशेषांक लिखा हुआ है और यह रही sarv nayak sarvan. यहाँ पर आपको gojo का लोगो दिख जाएगा और ये जो है एक डांसिंग जोकर है। नीचे आपको super commando dhruv का भी लोगो दिख जाएगा। और यह है अलग निरंजन करने वाला व्यक्ति जो अपने ulka की मदद से अलग निरंजन करता है। यह रहा super commando dhruv, यह रहा डांसिंग जोकर। और ये अब राज कॉमिक को पैंतीस वर्ष हो चुके हैं 2020 में, तो कॉन्ग्रेचुलेशन raj comics. और यह जो है यहाँ पर लिखा हुआ sarv nayak वर्ष 2020 ब्रह्मांड रक्षक का एक लोगो। और अब चलिए हम इस कॉमिक के अंदर का कुछ आर्ट वर्क देख लेते हैं। तो आप देख सकते हैं आर्ट वर्क तो बहुत ही अच्छा है अंदर का। और अब हम जो है इसके पीछे की बात कर ले हैं कर लेते हैं। इसमें लिखा हुआ है युगम धरित्री अस्य और एच डब्ल्यू टाइगर सीरीज। यहाँ पर एक टाइगर है जो राज कॉमिक के एक सुपर हीरो के साथ लड़ रहा है। और यहाँ पर sarv nayak श्रृंखला के पूर्व खंड इधर सबकी आपको लिस्ट मिल सकती है। और यहाँ पर जो है कॉमिक का प्राइस दिया हुआ है वन ट्वेंटी रुपीज़। और यहाँ पर आप साइड में देख सकते हैं, ये मैं उल्टा पकड़ दिया, आप साइड में देख सकते हैं राज कॉमिक sarvan. तो अगर आप इस कॉमिक को जग, जमाएंगे भी तो आप आसानी से इसे निकाल सकते हैं देखकर। और ये जो है कॉमिक का रिव्यू दूसरे किसी भी चैनल पे अपलोडेड नहीं है, ये सिर्फ हमारे ही चैनल पे अपलोडेड है। और दोस्तों आपको ये कॉमिक फाइनली ख़रीदनी चाहिए या नहीं, तो ये जो कॉमिक है आपको ज़रूर ख़रीदनी चाहिए क्योंकि ये इसका जो है प्राइस वन ट्वेंटी है। और अभी तक की सारी प्रकाशित कॉमिक पिछली जो है दस से ग्यारह कॉमिक्स के प्राइस भी वन ट्वेंटी है, सिर्फ और सिर्फ सर्वयुगम और yugaandhar के प्राइस शायद नाइन्टी थे। और यह आ चुकी है nagraj की अब तक की प्रकाशित प्रकाशित सारी कॉमिक। और ये ओरिजिनल प्रिंट है, ओरिजिनल प्रिंट भी होगा क्यों नहीं, क्योंकि ये लेटेस्ट रिलीज़ है, क्योंकि इसके अंदर लिखा हुआ है इसी सेट की कॉमिक और आगामी सेट की कॉमिक। और यहाँ पर अंदर आप देख सकते हैं sarvnayak series का ही एक एड जहाँ पर nagraj और ध्रुव है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं एक और कॉमिक का एड प्रकोष्ठ के कैदी। और यहाँ पर है स्त्री स्त्रीमु शक्ति रूपा श्रृंखला का एड, ये अपकमिंग सीरीज होने वाली है। और एक नाग ग्रंथ का भी एड, शक्ति रूपा सीरीज में super commando dhruv होगा और उसकी पहली कॉमिक का नाम भी शायद हमें मिल गया है स्त्रीमु। तो चलिए दोस्तों ये वाली कॉमिक की वीडियो यहीं तक थी। और इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आपको जो है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। और प्लीज़ वीडियोस को लाइक भी कर दीजिएगा ताकि मुझे मोटिवेशन मिल जाए और मैं ऐसी ही और भी ज़्यादा वीडियोस अपलोड करूँ।
तो दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का thanks and till then good bye and see you in the next video.